ओके गाईज तो रिस्ट की सर्फेस अनाटमी में अगर हम देखें तो सबसे प्रॉमिनेंट मसल जो दिखती है वो होती है हमारी फ्लेक्जर साइट पे पाल्मेरिस लॉंगस ठीक है सबसे फ्लेक्जर जो है सबसे प्रॉमिनेंट टेंडन इसी का दिखता है उसके जस्ट बीच में से और उपर की साइट यहां पे फ्लेक्जर रेटिनकुलम इसके बीच में से पास होती है हमारी मीडियन नर्व ठीक है अब ये देख लिजे मीडियन नर्व की सप्लाई करती है जो ब्लू वाली लाइन है वो सप्लाई करेगी आपके थंब को इंडेक्स फिंगर म जो की अलनर साइट से निकलती है इसके जस्ट बगल से गायन सके नाल में से निकलती है हमारी अलनर नर्व जो ये रेड कलर से डिनोटेड है ये हमारी अलनर नर्व ये सप्लाई करती है हमारी लिटल फिंगर और हाफ पोशन ऑफ रिंग फिंगर को ठीक है अगर हम पोस्ट extensor polices brevis ठीक है यह दोनों टेंडन साथ में निकलते हैं अब यहां से थंब को ही सप्लाई करती है हमारी extensor polices longus इन दोनों के बीच में हमारा जो अनाटमिकल snuff box पाया जाता है जिसमें से कि हम scaphoid को पालपेट करते हैं ठीक नेक्स्ट आ जाता है हमारा टेंडन ecrb का extensor carpi radialis brevis जो की middle finger को सप्लाई करता है ठीक है अब इन दोनों के बीच में से निकलती है हमारी radial nerve आप radial nerve की सप्लाई देख लीजे black से denoted है थंब के posterior part को index finger middle finger और ring finger ठीक है लेकिन सिरफ half portion बाकी का जो उपर वाला portion है वो आपकी median nerve से supply होता है जो की हमारा blue से denoted था ठीक है अब ulnar nerve पीछे आके यहां से पीछे turn होके supply करती है हमारी half of the ring finger और little finger को मतलब की anteriorly और posteriorly दोनों ही side ring finger half और जो little finger है उसको supply करती है हमारी ulnar nerve ठीक है और यह होता है हमारा extensor retinoculum thank you